हेलो एवरीवन, राधे राधे जी, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। अगर किसी के घुटनों में दर्द रहता है, शरीर में दर्द रहता है, कमजोरी रहती है, तो उसके लिए मैं लेके आई हूँ आज एक ऐसी रेसिपी जिसे खाकर आपके घुटनों में दर्द, शरीर की कमजोरी, थकान सब होगी दूर। चलिए तो आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है मखाने, 2 cup मैंने मखाने ले लिए हैं। मखाने कैल्शियम से भरपूर होते हैं, आप बड़े हों या छोटे, सबको ये मखाने किसी ना किसी रूप में खाने चाहिए। मखाने से ढेर सारा कैल्शियम प्रोटीन मिलता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। और दूसरा है गुड़। यहाँ पे मैंने ले लिया है 1/2 cup गुड़, जिसे कि मैंने काट लिया है, आप चाहे तो कूट कर भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है तिल, सफ़ेद वाले तिल लिए हैं 1 चम्मच। और इसके बाद यहाँ पे मैंने ले लिया है सौंफ। सौंफ को मैंने कूट लिया है, चाहे तो आप मिक्सी में पीस कर भी ले सकते हैं, चाहे दरदरा भी कूट सकते हो, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पे मैंने ले लिया 2 से 3 चम्मच घी ले लिया है। अब एक पैन ले लेंगे, उसे गैस पे रख देंगे और उसमें डालेंगे हम घी 2 चम्मच। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे मखाने। मखाने को क्या करेंगे हम रोस्ट करेंगे, पहले क्रिस्पी होने तक रोस्ट करेंगे 3 से 4 मिनट के लिए मखाने को। मखाने को आप ऐसे ही घी में नमक डाल के रोस्ट करके अगर खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। हमें मखाने रोज़ खाने चाहिए। बड़ों को 10 मखाने और छोटे बच्चों को 5 मखाने। ये देखेंगे अगर आप ऐसे तोड़ेंगे मखाने को तो ये क्रिस्पी हो गया है तो ये टूट जाएगा। इसी टाइम पे हमने गैस को बंद कर दिया और इसे निकाल करके साइड पे रख दिया। फिर से हमने घी लिया 1 चम्मच, उसमें डाल देंगे हम गुड़ और गैस को मैंने मीडियम कर दिया है। गुड़ डालकर हमें इसे क्या करना है, मेल्ट करना है। कोई चाशनी वगैरह नहीं बनानी है, कोई पानी वगैरह इसमें नहीं डालना है, सिर्फ घी में ही इसे मेल्ट करना है। ये देखेंगे धीरे धीरे ये मेल्ट होने लगा है और धीरे धीरे अच्छे से मेल्ट हो जाएगा बिना पानी के। ये देखेंगे और भी ये मेल्ट हो गया है और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे ये अच्छे से जो गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है। इससे ज़्यादा हमें मेल्ट नहीं करना। अब गैस को बिल्कुल ही स्लो कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे सौंफ जो हमने लिए थे, और थोड़े से मैं साबुत सौंफ भी डाल रही हूँ। फिर मैं इसमें डाल दूँगी सफ़ेद तिल और डाल दूँगी Baking Soda 1 चुटकी। इससे ज़्यादा नहीं डालना है। Baking Soda डालने से क्या होगा कि जो हमारे मखाने हैं वो थोड़े से फूले फूले बनेंगे और थोड़े से सॉफ्ट बनेंगे। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया मैंने इसे और फटाफट से इसमें मैं डाल देंगे मखाने। इससे ज़्यादा गुड़ को हमें नहीं पकाना है और डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। गुड़ का जो कलर है वो थोड़ा सा लाइट था इसलिए इसका कलर लाइट आया है। अगर आप डार्क कलर का गुड़ लेंगे तो इसका कलर भी डार्क आएगा।
ये देखेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है। ठंडा होने के बाद ये जो गुड़ है वो थोड़ा सा टाइट हो जाता है, मखाने जुड़ जाते हैं। अगर मखाने जुड़ जाते हैं तो ठंडे होने के बाद आसानी से आप उसे अलग-अलग कर लीजिएगा, बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। जो मेरे मखाने हैं वो तो पहले से ही अलग-अलग हैं, कोई जुड़े नहीं है। पहली बात तो जुड़ेंगे ही नहीं। ये देखेंगे हमारे जो गुड़ वाले हैं मखाने वो बन करके हैं तैयार। आप इसे सुबह या फिर शाम को एक गिलास दूध के साथ पाँच छः मखाने खा लीजिए। घुटनों में दर्द, शरीर में दर्द जो है वो ठीक हो जाएगा, एकदम से भाग ही जाएगा। तो और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो के साथ। Thanks for watching. राधे राधे जी।